कॉंग्रेस महासाचिव प्रियंका गांधी ने कहा है कि युवा नौकरी की मांग करते हैं और यूपी सरकार भरतियों को 5 साल के लिए समविदा पर रखने का प्रस्ताव ला देती है ये जले पर नमक छड़क कर युवाओं को चुनोती दी जा रही है गुजरात में यही फिक्स पे सिस्टम है वर्सो सेलरी नहीं बढ़ती पर्वानेंट नहीं करते उन्होंने कहा कि युवाओं को आत्म सम्मान नहीं चीनने देंगे प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने भी तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि कर्मचारियों की दक्षता और प्रदशन को तै करने वाली सरकार अपने मंत्रियों की दक्षता मापने और कानून विवस्था महिला उत्पीडन और बच्चियों के साथ दुशकर्म और हत्या को मापने का भी कोई पैमाना लाए तो प्रदेश की जनता उनको साधुवाद देगी जिन युवाओं को हसीनी ख्वाब दिखाकर विजेपी ने सत्ता हासिल की वह उनी के साथ चल कर रही है यही उवा थे जिन्होंने सरकार का ताली थाली बजाने औ के लिए सरकार युवाओं के साथ एतिहासिक चल कर रही है यह बेहद अलोक तांत्रिक और गैर जिम्मेदाराना फैसला है अजय कुमार लल्लू ने कहा कि राज्य कर्मचारी का एक बड़ा हिस्सा लगभग सत्तर फीजदी समूह खा और समूह गा से आता है भरती के लिए तैमानकों पर उनकी दक्षता का आकलन करके पर्मानेंट करना इस समूह की भरती होने वाले कर्मचारियों के मौलिक अधिकारों का हनन है बता दे प्रियंका गांधी ने कहा सरकारी नौकरी में समविदा पर रखने का प्रस्ताव जले पर नमक छड़कने जैसा है जानकारी पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए बाकि तमाम जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ एस पेर नाइन न्यूज रूम से ही शृदिक रिपोर्ट